So now Varun beverages limited, अब देखिए कल यहाँ पर ना आपका स्टॉक स्प्लिट का डे है, पंद्रह जून का दिन है। आपका स्टॉक यहाँ पर जो है ना फिफ्टी परसेंट डाउन दिखेगा सुबह सुबह। अब यहाँ पर आपका लॉस नहीं होने वाला है, आपका एक शेयर यहाँ पर ना आपके डीमेट अकाउंट में बढ़ने वाला है। चलिए यहाँ पर ना बहुत सारे सवाल हैं, जैसे कि स्प्लिट के बाद आपकी डीमेट अकाउंट में आपके शेयर्स कब तक आएंगे, इसके साथ साथ यहाँ पर तेज़ी होने वाली है स्प्लिट के बाद या नहीं होने वाली है, इन सब पर डिटेल में बात करेंगे। देखिए तेज़ी वाला जो मामला है ना, जो आपका क्वेश्चन है तेज़ी वाला, उसको डिटेल में समझिए, आप फंडामेंटल से ही समझ पाएँ कि वो तेज़ी होगी या नहीं होगी। बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स हैं जो कि आपको समझने होंगे। रही बात यहाँ पर जो आपका डीमेट अकाउंट में, रही बात आपके डीमेट अकाउंट में कब आएंगे शेयर्स, देखिए वन वीक का टाइम लगता है नॉर्मली आपके शेयर्स आ जाने हैं। और यहाँ पर ना आपका, यहाँ पर अगर आप बात करें तो कल के दिन यहाँ पर आठ सौ सात रुपये पचास पैसे का प्राइस देखने को मिलेगा, क्योंकि एक शेयर के दो टुकड़े हो रहे हैं, ठीक है ना। तो आपके यहाँ पर डीमेट अकाउंट में एक हफ्ते के अंदर अंदर बाकी के शेयर्स आ जाने स्प्लिट वाले, उसके लिए आप यहाँ पर चिंता ना करें। अब यहाँ पर बात आती है कि यहाँ पर तेज़ी होगी या नहीं होगी, क्योंकि प्राइस जो है ना वो इतना डाउन आपको देखने को मिलेगा। ऑब्वियस सी बात है, जब भी कोई स्प्लिट होता है कोई स्टॉक है तो थोड़ी बहुत कहीं ना कहीं तेज़ी देखने को मिलती ही है। आप देखिए ज़्यादातर स्टॉक्स में तेज़ी देखने को मिलती है। अब ये पता नहीं इनके साथ होगा नहीं, ये समझना होगा आपको, क्योंकि यहाँ पर ना Varun beverages कोई छोटी मोटी कंपनी है, लार्ज कैप की कंपनी है। आप यहाँ पर समझते हैं कि तेज़ी होगी या नहीं होगी। देखिए मार्केट कैप को सबसे पहले देखिए, एक लाख पाँच हज़ार करोड़ का मार्केट कैप, कोई छोटा मोटा मार्केट कैप नहीं है। हमने डिटेल में यहाँ पर जो है ना एनालिसिस कर दिया था कि इनका मार्केट कैप क्यों बढ़ा, यहाँ पर स्टॉक का प्राइस क्यों बढ़ा, क्योंकि यहाँ पर ब्रिटानिया को यहाँ पर बिल्कुल कॉम्पीट कर दिया, ब्रिटानिया के बिल्कुल आसपास का आकर खड़ा हो गया Varun beverages का स्टॉक। और स्टॉक क्यों, कंपनी की बात करें, नेट सेल नेट प्रॉफिट देखिए ब्रिटानिया के बिल्कुल बराबर, तो ब्रिटानिया की वैल्यूएशन तो इनको मिलनी ही थी। लेकिन अभी भी देखिए तो पी रेशियो जो है ना sixty two point seventy one पर है। अगर आप देखें ऑलमोस्ट यहाँ पर आप देखें तो साढ़े सात के आसपास का यहाँ पर जो है ना आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा ऑलमोस्ट यहाँ पर। तो अपने इंडस्ट्री पी से पचपन पॉइंट थर्टी नाइन के पी इंडस्ट्री पी से अभी साढ़े सात पॉइंट के आसपास यहाँ पर जो है ना हाई पर वर्क कर रहा है आपका, ये आपका प्रीमियम पर वर्क कर रहा है अगर हम बात करें तो। अब जैसा कि मैंने कहा था ना, ये आपके अप एंड डाउन वाला काफ़ी ज़्यादा है। देखिए जो भी कॉम्पीट करना है आप ब्रिटानिया और Varun beverages को ही कम्पीट करा करिए, क्योंकि यहाँ पर ना दोनों ऑलमोस्ट दोनों पास पास ही आए। ब्रिटानिया का मार्केट कैप यहाँ पर एक लाख अट्ठारह हज़ार ऑलमोस्ट उन्नीस हज़ार करोड़ के आसपास है, एक लाख उन्नीस हज़ार करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। Varun beverages का एक लाख पाँच हज़ार करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। अगर आप डिफरेंस देखिए तो ऑलमोस्ट चौदह हजार करोड़ का मार्केट कैप का यहाँ पर डिफरेंस निकल कर आता है, राइट। चौदह हज़ार करोड़ का डिफरेंस है मार्केट कैप में ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज और Varun beverages में। अब यहाँ पर आप समझिए कि मार्केट अगर Varun beverages को ब्रिटानिया के पास ले जाना चाहता है, तब तो यहाँ पर चौदह हज़ार करोड़ का मार्केट कैप आपके स्प्लिट के बाद बढ़ता हुआ नजर आएगा। ऐसे में आपको यहाँ पर ना ऑलमोस्ट अगर आप बात करें स्टॉक में आपको 22 परसेंट की तेजी देखने को मिली। अगर यहाँ पर चौदह हज़ार करोड़ का मार्केट कैप बढ़ेगा, ब्रिटानिया के पास पहुंचेगा, क्योंकि ये मार्केट के ऊपर ही है, आप पहले से एक अंदाजा नहीं लगा सकते। एक्चुअली एक्चुअल में ये तो आपको समझ में आ रहा है कि ब्रिटानिया के एकदम पास पहुंच गई है नेट सेल, ब्रिटानिया के एकदम यहाँ पर जो है ना नेट प्रॉफिट पास में है, तो हम ब्रिटानिया के एकदम सरपास करने की ओर है। तो ऐसे में Varun beverages की वैल्यूएशन बढ़ी, हमको ये समझ में आ गया। बट एक्चुअल में अगर मार्केट कैप को यहाँ पर जो है ना पास करना होगा या फिर यहाँ पर जो आ, बिल्कुल करीब पहुँचना होगा तो आपके आपके स्टॉक के अंदर स्प्लिट के बाद 22 परसेंट की तेजी यहाँ पर अनुमानित है। अब ये तो होगी अप वाली बात, अब डाउन वाली बात करते हैं। देखिए पी रेशियो है ना ब्रिटानिया का काफ़ी कंफर्टेबल जगह पर है, 51.30 के पी रेशियो वो वर्क कर रहा है, आपका इंडस्ट्री पचपन है और आपके Varun beverages का पी रेशियो वर्क कर रहा है 62.79 है, ऑलमोस्ट आज की डेट के हिसाब से यहाँ पर 61 पॉइंट समथिंग के आसपास है, ठीक है। बट एक्चुअल में Varun beverages का पी रेशियो जो है वो वर्क कर रहा है अपने इंडस्ट्री से ज़्यादा और ब्रिटानिया कर रहा है अपने इंडस्ट्री से कम, फिर भी वो कंफर्टेबल जोन में है, जोन में है, राइट। अब अगर Varun beverages ब्रिटानिया के मार्केट कैप को छुएगा, ऑलमोस्ट एक लाख उन्नीस हज़ार करोड़ की कंपनी बनेगा, तो यहाँ पर शेयर प्राइस भी बढ़ेगा। शेयर प्राइस बढ़ेगा तो आपका पी रेशियो भी बढ़ता हुआ नजर आएगा, क्योंकि वैल्यूएशन बढ़ती हुई नजर आ रही है। ऐसे में आपका बासठ का पी रेशियो आपका पहुंच जाएगा ऑलमोस्ट 75, 78 के आसपास या उससे ज़्यादा का हो सकता है। तो ऐसे में महंगापन ना Varun beverages में ज़्यादा होगा, तो वो फिर यहाँ पर ठीक होगा या नहीं होगा, ये क्वेश्चन मार्क है कि मार्केट इसमें क्या करेगा। तो ये तो आप स्प्लिट होने दीजिए, उसके बाद आपको समझ में आएगा। अभी बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है, अभी महंगा नहीं है, आपका सात पॉइंट कोई बहुत बड़ा महंगापन नहीं है, लेकिन अगर आप ब्रिटानिया से कंपेयर करेंगे तो फिर महंगा दिखेगा, ठीक है ना। इंडस्ट्री से आप देखेंगे तो बहुत ज़्यादा महंगा नहीं, लेकिन ब्रिटानिया के कंपैरिजन महंगा है Varun beverages का स्टॉक। तो ये है आपके सामने पूरी बात। अभी आप डिटेल में समझ गए होंगे कि मार्केट कैप को क्यों मैं यहाँ पर रखे हुए हूँ और ब्रिटानिया से यहाँ पर कंपेयर क्यों किया है और पी रेशियो का क्या रोल है। पी रेशियो आपको बता दें सस्ता महंगा और इंडस्ट्री से आपको कंपेयर करना ही होता है। तो ये सारी बात है। अब मार्केट इसको कैसे लेगा ये आपको स्प्लिट होने दीजिए, आपको समझ में आ जाएगा फर्स्ट डे, राइट। बाईस परसेंट की तेजी कोई बड़ी बात नहीं है Varun beverages के अंदर, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, होगी तो वो होगी, ठीक है, लेकिन वो महंगा हो जाएगा, ठीक है ना। इसका मतलब ये है एज अ इन्वेस्टर मैं यहाँ पर देखूंगा कि यहाँ पर पी रेशियो अपने आप ही यहाँ पर एडजस्ट हो और नीचे आ जाए, क्योंकि जो सात का पी रेशियो मैं उतना भी नहीं, मैं ब्रिटानिया के आसपास पहुंचूंगा। इसके लिए क्या होना चाहिए Varun beverages के अंदर, क्यू वन के या तो रिजल्ट अच्छे आए तभी पी रेशियो डाउन होगा अपने आप ही, ठीक है ना, या फिर स्टॉक के अंदर कोई गिरावट आ जाए तब यहाँ पर पी रेशियो डाउन हो सकता है। ये दो यहाँ पर रीज़न है और यही पी रेशियो को डाउन करते हैं। तो हमें दूसरा वाला रीज़न पसंद नहीं है, स्टॉक डाउन नहीं आना चाहिए। अगर स्टॉक को जो पी रेशियो है एडजस्ट करना होगा तो हमें एटलीस्ट यहाँ पर क्यू वन का वेट करना चाहिए। क्यू वन के जैसे ही नंबर आएंगे, अच्छे नंबर आ गए तो फिर यहाँ पर जो वो जो पी रेशियो है वो ऑलरेडी एडजस्टेड होकर नीचे आ जाए। तो बहुत बड़ी तेज़ी की तो बात नहीं करूँगा, लेकिन मार्केट में स्प्लिट होने दीजिए कल के दिन, उसके बाद ही यहाँ पर जो है ना कुछ अंदाज़ा लगेगा कि एक्चुअल में होने क्या वाला है। सो उम्मीद है आप इस बात को समझे होंगे। ऑप्टिमिस्टिक मत होइएगा, ऐसा नहीं है कि कूद कर आप यहाँ पर जो है ना पैसा बना लें, ऐसा कुछ नहीं है। ऑलरेडी हाई वैल्यूएशन है, आप ब्रिटानिया के कंपेयर देखिए तो हैवी वैल्यूएशन पर है। हैवी तो नहीं है, खैर दस का पी रेशियो इतना ज़्यादा भी नहीं है, हैवी वैल्यूएशन तो नहीं कहना चाहिए, लेकिन हाई वैल्यूएशन तो ब्रिटानिया के कंपेरिजन है। सो उम्मीद है आप इस बात को समझे होंगे। आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए, और अगर आपसे वीडियो प्रॉब्लम है, कुछ पूछना है, कुछ बताना, कुछ कहना है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कहिएगा। और अब दीजिए वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।